तुम बहुत अजीब हो शाह मुस्करा कर बोला अजीब मतलब मैं उसकी तरफ देख कर हंसने लगी बंदर हो तुम बारिश बहुत तेज थी मैं जिद कर रही थी बारिश में नहाने की शाह नहीं बारिश में नहीं जाने दे रहा था मैं जाने लगी तो कुस्से से कहने लगा बिमार हो जाओगी मैं जिद करते वे बारिश में चली गई हवा भी बहुत तेज थी जूमने लगी शाह सामने बैठा हाल में लैपटॉप पर मस्रूफ था मैं जानती थी बारिश में भीकर मुझे बुखार हो जाता है मैं चेंज करके आराई शाह लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा था बहुत टेंशन में लग रहा था मुझे शाह को तंग करने का बहुत दिल कर रहा था शामीर मेरी बात सुने लैपटॉप बंद करे और मेरी बात ध्यान से सुने मैं तंग करते हुए बोली शामीर ने काम करते हुए कहा तंग ना करो मैं जरूरी काम कर रहा हूँ मैं मन में मस्कुराई फिर जल्दी से लैपटॉप का स्विच बंद कर दिया शामीर खामोश रहा फिर मैंने कुछ उल्टे सीधे बटन दबाए ना जाने कैसे लैपटॉप की स्क्रीन बुझ गई शामीर ने मेरी तरफ घुसे से देखा जैसे मुझे कतल कर देगा फिर चलाया ये कैसी बच्चों वाली हरकतें करती हो लैपटॉप साइड पर रखा सर पर हाथ रखकर बैठ गया मैं मन में बहुत खुछ हो रही थी शामीर सुनो तो वो मुझे इग्नौर करने लगा सक्त लहजे में बोला तंग क्यूं कर रही हो जाओ खाना बनाओ जाकर मैं खामोश हो गई पास बैठी रही पांच मिनट गुजरे फिर बोला नम्रा सुन रही हो खाना बना लो मुझे दो बजे कहीं जाना है मैं पास बैठी शा सुनो मेरे माते पर एक बोसा करो शा हैरान था नम्रा क्या हो गया है मैंने कहा करो तो शा ने मेरे माते पर बोसा किया मैंने आखें बंद कर ली ना जाने क्यों मेरी आंख से आंसू पानी की तरह बहने लगे शा ने मेरे चेहरे को हाथों में भरा अरे पागल क्या हुआ ठीक तो हो ना मैं खामोश थी शा तड़प रहा था मेरे दोनों हाथ अपने हाथों में भर लिये अपनी नाजुक सी उगलियों से मेरे आंसू साफ करने लगा नम्रा क्या हुआ? कुछ बोगी? मैं खामोशी से शामीर के सीने से लग गए शामीर मेरे सर पर हाथ रखे नम्रा कुछ बोगी? मैं ने धीमी सी आवाज में कहा शामीर तुम दूसरे मर्दों जैसे क्यों नहीं हो शाम उसकुराया ये क्या बात हुई सब मर्द एक से तो होते हैं मैंने फिर से का है नहीं ना मेरी दोस्त इसका शोहर इतना जलील करता है बेचारी को मारता है गालियां देता है मेरी दोस्तों कितनी बार खुदकुशी की कोशिश कर चुकी है जबके वो बेचारी है भी बहुत खूबसुरत और मैं सामली सी फिर भी मुझे आप बहुत प्यार करते हो मेरी इज़त करते हो मेरे नخरे मेरी गलतियां सब कबूल करते हो मतख जाऊं तो सीने लगा लेते हो शामीर ने लंबी सांस ली मेरी पागल जो मर्द सब एक से होते हैं बस कुछ जाहिल मर्द और तो इज़त देना अपनी तोहीन समझते हैं और असे प्यार से बात करना अपनी अना में फना करते हैं ऐसे मर्द बहुत बदबख्त होते हैं शाह ने मेरे हाथ को अपने सीने पर रखा और बोला अब जाओ वजू करो जाकर नमाज का वक्त हो गया है मैं वजू करते हुए शाह की महबत को अपनी आँखों की आगोश में चुपाए खुशी से जूम रही थी नसीब वाली हूँ एक हाकीकी मर्द की शरीके हायात हूँ शामीर मुसले पर खड़ा नमाज अदा कर रहा था जो मेरी कुल काइनात है और मैं इनको कहती थी तुम मेरी जन्नत के फरिश्टे हो जिस पर शाह मुस्कुरा दिया करता है इन मर्दों के किये लाखों सावलाद छोड़ दिये जिनको अपनी अना, जिद, अपनी शरीके हायात से ज्यादा आजीज है